गुड इवनिंग सभी बच्चे को। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो वेलकम आप सभी लोगों को कि आप लोग क्लास एट से क्लास नाइन में प्रमोट होकर के आ रहे हो। So first of all let me introduce the syllabus of class nine and S S T. S S T का syllabus क्या रहेगा क्लास नाइन का, तो उससे आपको थोड़ा सा रूबरू करा देते हैं, ठीक है। सो syllabus जो है क्लास एट का जैसा थोड़ा हैक्टिक नहीं होगा, इसमें syllabus जनरली थोड़ा कम रहता है। हाँ, बात इतना है कि इसको थोड़ा हम लोग लाइन बाय लाइन डिटेल से पढ़ते हैं, ठीक है। और एट का बात करते वहाँ पर ऐसा टाइम नहीं मिलता है क्योंकि syllabus बहुत ही ज़्यादा होता है, बहुत ही लेंथी होता है, चैप्टर्स ज़्यादा होता है, जो कि क्लास नाइन में टेन में ऐसा नहीं होता है। चैप्टर्स तो रहता है बहुत, किंतु आपको पढ़ना होता है कुछ सिलेक्टेड चैप्टर्स ही। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको बात करूँ हिस्ट्री से, तो हिस्ट्री से आपको फर्स्ट टर्म में सिर्फ एक ही चैप्टर पढ़ना है, वो है the French revolution. The French revolution history से आपको एक ही चैप्टर पढ़ना है, ठीक है, पूरा फर्स्ट टर्म के लिए, और कहानी खत्म। जबकि आप क्लास एट में हिस्ट्री में थर्टीन फोर्टीन चैप्टर पढ़ना पड़ रहा था, और यहाँ पर ऐसा नहीं है, एक ही चैप्टर पढ़ना है तो बहुत टाइम मिलता है। आप लोग इसको बहुत डिटेल में, डेप्थ में बहुत अच्छे ढंग से पढ़ सकते हो और मज़ा आता है। और दूसरा डिफरेंस यहाँ पर यही है, एट तक का हिस्ट्री जो था इंडियन हिस्ट्री था, नाइन का हिस्ट्री ये टोटली वर्ल्ड हिस्ट्री है, फ्रेंच रिवोल्यूशन, ठीक है, तो ये वर्ल्ड हिस्ट्री है, तो इंटरेस्टिंग रहेगा। सो, और इसी में से मैप क्वेश्चन भी आता है, दैट मीन्स हिस्ट्री से भी मैप रिलेटेड क्वेश्चन भी आता है, ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में से भी मैप रिलेटेड क्वेश्चन भी आता है। हिस्ट्री से जनरली दो मार्क्स का, या ठीक है, ज्योग्राफी से भी इसी तरह से तीन मार्क्स का मैप रिलेटेड क्वेश्चन आता है। ओके, तो बाकी क्वेश्चन तो आता ही है, दैट इज मैप भी आता है। तो हिस्ट्री से बस इतना ही पढ़ना है, टर्म वन में कहानी खत्म। अब सेकेंडली ज्योग्राफी का बात करेंगे। ज्योग्राफी में आपका टू चैप्टर्स पढ़ना है फर्स्ट टर्म के लिए, इंडिया साइज एंड लोकेशन, ठीक है, और दूसरा है फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया। और इसमें से बाकी क्वेश्चन तो सेट होता ही है, प्लस मैप रिलेटेड क्वेश्चन भी सेट होगा ज्योग्राफी में से भी, ठीक है, थ्री मार्क्स का generally. Okay, that means geography में भी सिर्फ और सिर्फ टू चैप्टर ही आपको पढ़ना है फर्स्ट टर्म के लिए, तो ये भी कहानी खत्म हो जाता है, बहुत इजी हो गया। ओके, अब बात आता है सिविक्स का। तो सिविक्स में आप लोग पढ़ेंगे फर्स्ट टर्म में what is democracy, why democracy, ये चैप्टर वन। और इसी तरह से चैप्टर टू में कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन पढ़ेंगे, ठीक है, हम लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन क्यों चाहिए, और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का मेकिंग का प्रोसेस वगैरह हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और यही दो चैप्टर पढ़ना है सिविक्स में, तो सिविक्स भी कहानी ख़त्म। ऐसा नहीं है क्लास एट का भी सब बहुत सारा चैप्टर को लेकर के चलना पड़ता है, ऐसा यहाँ पर नहीं, आपको इनफ टाइम मिलता है, आप एक एक चीज़ को बहुत डिटेल में पढ़ने का मौका यहाँ पर मिलता है, क्योंकि चैप्टर कम है ना। और यहाँ पर लास्ट पार्ट आता है इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स ये न्यू है आप लोग के लिए। एट तक हम लोग में हिस्ट्री, सिविक्स और ज्योग्राफी था, और क्लास नाइन में एक और एक पार्ट ऐड होता है, वो है इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स में भी आपको सिर्फ टू चैप्टर ही पढ़ना है। The story of village Palampur, ये एक इमेजिनरी विलेज है, ठीक है, एक काल्पनिक विलेज है, तो उसका कहानी वगैरह किस तरह से प्रोडक्शन होता है, ठीक है, तो उसका बारे में हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और इसी तरह से चैप्टर टू है पीपल एज रिसोर्सेस, ठीक है, तो इकोनॉमिक्स में भी इतना ही दो चैप्टर पढ़ना है। That means अब यहाँ पर मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन का जो बात आता है, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, सिविक्स, इकोनॉमिक्स, चारों पार्ट मिला करके एसएसटी बन गया, social science बन गया, ठीक है। तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा मार्क्स का, मार्क्स होगा इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, ओके। और मैप रिलेटेड क्वेश्चन भी सेट होता है, वो सिर्फ ज्योग्राफी और हिस्ट्री से, इकोनॉमिक्स और सिविक्स से मैप रिलेटेड क्वेश्चन सेट नहीं होगा। ये तो हो गया टर्म वन का। तो ओवरऑल टर्म वन में आप लोगों को सेवन चैप्टर पढ़ना पड़ रहा है और कहानी खत्म हो जाता है इतना में से, ठीक है, ओके। अब हम लोग देखते हैं टर्म टू का। तो टर्म टू जो है क्लास नाइन का, तो फर्स्ट हिस्ट्री का बात करेंगे। तो हिस्ट्री का chapter two, socialism in Europe and Russian revolution, ये भी वर्ल्ड हिस्ट्री है, ठीक है, तो ये आपको पढ़ना है। और इसी तरह से chapter three in history, Nazism and rise of Hitler, Hitler का बारे में हम लोग पढ़ेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। तो हिस्ट्री में चैप्टर सॉरी टर्म टू से सिर्फ टू ही चैप्टर पढ़ना होगा टर्म टू से हिस्ट्री में, और इसी से मैप रिलेटेड क्वेश्चन भी सेट होगा टर्म टू में भी, ठीक है। तो कहानी खत्म यहाँ पर भी। ज्योग्राफी का बात करेंगे, चैप्टर थ्री ये जो दे रहा है, चैप्टर थ्री ड्रेनेज, तो चैप्टर थ्री ड्रेनेज सिर्फ और सिर्फ ये इससे मैप रिलेटेड क्वेश्चन ही सेट होगा, बाकी क्वेश्चन सेट नहीं होगा, चैप्टर पढ़ना नहीं पड़ता है, ठीक है। और ज्योग्राफी में चैप्टर फोर क्लाइमेट आपको पढ़ना है, और chapter five natural vegetation and wild life, ठीक है, इतना पढ़ना है ज्योग्राफी में। That means geography में भी चैप्टर वन टू तो फर्स्ट टर्म में पढ़ लिए, और चैप्टर थ्री जो था सिर्फ और सिर्फ मैप ही आएगा उसमें से एक मार्क का, तो बस खत्म उसमें से। और चैप्टर फोर एंड फाइव पढ़ना है ज्योग्राफी से टर्म टू के लिए, ठीक है।
और सिविक्स में चैप्टर थ्री इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स और chapter four working of institution पढ़ना है ये सिविक्स में से। और इकोनॉमिक्स में से पॉवर्टी एज अ चैलेंज, ठीक है, बस एक ही चैप्टर पढ़ना पड़ रहा है इकोनॉमिक्स में से। दैट मीन्स टर्म टू में इकोनॉमिक्स से एक ही चैप्टर पढ़ना है, poverty as a challenge. History में दो चैप्टर पढ़ना है, रशियन रिवोल्यूशन है एंड हिटलर का बारे में पढ़ना है आ, और एक चैप्टर, तो हिस्ट्री में से दो चैप्टर पढ़ना है टर्म टू में। इकोनॉमिक्स में से वन चैप्टर पढ़ना है, ज्योग्राफी में से टू चैप्टर पढ़ना है, ठीक है, और सिविक्स में से टू चैप्टर पढ़ना है। दैट मीन्स ओवरऑल देखेंगे तो सेकेंड टर्म में भी social science से क्लास नाइन में सेकेंड टर्म में भी आपको सेवन चैप्टर ही पढ़ना पड़ रहा है। फर्स्ट टर्म में सेवन चैप्टर, सेकेंड टर्म में seven chapter, that is fourteen chapter में पूरा बुक का कहानी खत्म होता है, ठीक है। तो ये तो चैप्टर कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना है बस इसका बारे में इंट्रोडक्शन है। और From tomorrow onwards, we will start history chapter 1, the French Revolution with new energy. ठीक है, so best of luck for all of you, and tomorrow you also have the result also. So I hope, I wish and I pray the God for the best result. Okay, so thank you.